हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे और अपने अपने यहाँ पर अच्छे से गार्डनिंग कर रहे होंगे। और देखिए, विंटर की शुरुआत हो चुकी है और सभी ने अपने गार्डन में बहुत ही सुंदर सुंदर फ्लावर प्लांट लगाए हुए हैं। और वैसे भी विंटर सीज़न में काफ़ी सुंदर सुंदर फ्लावर खिलते हैं इन दिनों और सभी की तैयारी बहुत अच्छे से चल रही है। और आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है Philodendron प्लांट। Philodendron प्लांट जो है बहुत ही हार्डी प्लांट होता है, जो कि पूरे साल हमारे गार्डन में बना रहता है। और देख सकते हैं ये Philodendron प्लांट, इसकी हाइट काफ़ी ऊंचाई तक चली गई है और ये डार्क मरून कलर में इसकी स्टेम और स्टार्टिंग में इसकी लीफ जो है गोल्डन येलो और ग्रीन के कॉम्बिनेशन में आती है और बाद में जो है ये डार्क ग्रीन कलर में चेंज हो जाती हैं। और इसकी लीफ में काफ़ी फोलेज होता है और देखने में बहुत ही सुंदर लगता है ये प्लांट। और ये लो मेंटेनेंस में बहुत ही सुंदर दिखने वाला और अच्छे से चलने वाला प्लांट है। और इसे हम लाइट ब्राइट में या फिर सुबह की जो है एक या दो घंटे की धूप में रख सकते हैं इस प्लांट को। और ज़्यादा धूप में इसकी जो है लीव्स बर्न होने लगती है। वैसे तो ये इंडोर प्लांट है, पर फिर भी हम इसे सुबह की एक या दो घंटे की धूप में रख सकते हैं। और ये वैसे तो मॉस्टिक के सहारे इसको चलाया जाता है, पर मैंने इसको मॉस्टिक नहीं दी थी। तो देख सकते हैं ये किस तरह से वॉल को ऐसे जकड़ते हुए ऊपर की तरफ बढ़ रहा है। और ये इसकी एरियल रूट्स देख सकते हैं कितनी बड़ी निकली हुई हैं इसमें। और ये काफ़ी हाइट तक क्लाइंब की तरह जो है बढ़ रहा है। और देख सकते हैं इसकी हाइट काफ़ी ऊंचाई तक चली गई है। ये पाँच से छः फीट ऊंचाई तक चला गया है ये वाला प्लांट। और इसकी काफ़ी सारी एरियल रूट्स निकली हुई है। और इसकी मिट्टी की बात करें तो इसको वेल ड्रेन मिट्टी ही दें। और इसकी सॉइल बनाते समय 50 परसेंट गार्डन सॉइल और 30 percent sand, thirty percent garden compost और दो मुट्ठी नीम की खली मिलाकर इस प्लांट को लगा सकते हैं। और ये देख सकते हैं ये Philodendron जर्नाडो, ये भी सेम इसकी मिट्टी भी इस तरह से ही तैयार करें तो काफ़ी अच्छे से चल सकता है ये प्लांट। और ये है लेमन लाइन Philodendron, देखने में बहुत ही सुंदर और नियॉन ग्रीन कलर और गोल्डन कलर की लीफ इसकी होती है। और काफ़ी सुंदर देखने में लगता है और ये देख सकते हैं कुछ कटिंग मैंने इसकी लगाई थी क्योंकि इस प्लांट को हम आसानी से कटिंग से प्रोपगेट कर सकते हैं। ये कटिंग मैंने इसकी एक महीना पहले लगाई थी, जो कि सारी कटिंग देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से चल गई हैं और इनमें नई लीफ भी बनना स्टार्ट हो गई हैं। और तीन से चार कटिंग मैंने इसकी लगाई थी तो ये सारी काफ़ी अच्छे से चल गई हैं। और इसकी एक से दो नोट एरिया से भी ये इसमें से लीफ निकल जाती हैं। और ये देखिए ज़्यादा बड़ी नहीं है मेरी, ये चार से पाँच इंच जितनी कटिंग है और ये काफ़ी अच्छे से देखिए चल गई हैं सारी कटिंग। वैसे तो ये प्लांट काफ़ी सारी वैरायटियों में देखने को मिल जाता है और काफ़ी सुंदर सुंदर कलर इस प्लांट के होते हैं। मेरे पास अभी दो या तीन प्लांट इसके अवेलेबल हैं और ये काफ़ी अच्छे से और लो मेंटेनेंस प्लांट है और ये ह्यूमिडिटी पसंद करने वाला प्लांट है और ये गर्मी के और बरसात के सीज़न में बहुत ही अच्छे से चलने वाला प्लांट है। और बात करें फर्टिलाइज़र की तो आप इसको 15 से 20 दिनों में काउडन कंपोस्ट का लिक्विड फर्टिलाइज़र देते रहें और ये काफ़ी अच्छे से चलता रहता है। आप भी अपने गार्डन में इस प्लांट को ज़रूर ऐड कीजिए और कुछ इमेज मैं इसकी अटैच कर दूँगी, आप देख सकते हैं इसकी काफ़ी सारी वैरायटियाँ नर्सरी में अवेलेबल रहती हैं। और चलिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.